यहाँ पर डिस्कस करेंगे जो विजन है इसका मेंस का टेस्ट है, ठीक है। मेंस का टेस्ट आपका 2024 के लिए और ये टेस्ट नंबर आपका तीन है, ठीक है। टेस्ट नंबर तीन ऑलरेडी मैं इसका पार्ट तीन तक करा चुका हूँ, टेस्ट तीन का पार्ट तीन करा चुका हूँ और यहाँ पर स्टार्ट करेंगे जो पार्ट नंबर चार रहेगा, ठीक है। पार्ट नंबर चार में आपका सोलह नंबर क्वेश्चन से बीस नंबर क्वेश्चन तक रहेगा। ऑलरेडी मैं ग्यारह से पंद्रह पार्ट तीन में करा चुका हूँ, ठीक है। तो देखते हैं यहाँ पर कि जो सोलह नंबर क्वेश्चन है और क्या है, सत्रह अठारह उन्नीस बीस इस क्वेश्चन को डिस्कस भी करते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ से सोलह नंबर क्वेश्चन है, द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति के पश्चात एशिया और अफ्रीका के देशों में विऔपनिवेशीकरण हेतु उत्तरदायी कारक क्या थे, ठीक है। उत्तरदायी कारक क्या थे आपको यहाँ पर बताना है। तो देखो आपका जो दृष्टिकोण होगा, दृष्टिकोण आपको क्या बनाना है, ठीक है। दृष्टिकोण में आप बताएंगे जो आपका द्वितीय विश्व युद्ध है उसकी समाप्ति के पश्चात क्या यहाँ पर औपनिवेशीकरण थे उसके बारे में आप यहाँ पर बताएंगे, ठीक है, इंट्रोडक्शन में भी। दूसरी बात आपको क्या बताना है, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जो आपका एशिया और अफ्रीका के जो स्वतंत्र राष्ट्र थे, राइट, तो उसमें क्या इनका उदय के लिए उत्तरदायी कुछ कारक थे, ठीक है। तो यहाँ आपको ये बताना है सेकंड बात में, और तीसरी बात में अपना आप निष्कर्ष निकालेंगे, ठीक है। इस टाइप से भी लिख सकते हैं। पहला आप यहाँ पर जो द्वितीय विश्व युद्ध इसकी समाप्ति के पश्चात जो कोई हुआ उसके बाद इंट्रोडक्शन दे सकते हैं, तो यहाँ से भी स्टार्ट कर सकते थे आप, ठीक है। तो आपको आंसर क्या लिखना है देखते हैं। आंसर में आपको लिखना है जो मैंने आपको बताया द्वितीय विश्व की समाप्ति के बाद जो औपनिवेशीकरण था, जो औपनिवेशीकरण उसके संदर्भ में भूमिका कैसे लिखेंगे। आपको लिखना है औपनिवेशिक या साम्राज्यवादी शक्ति से आश्रित देशों, ठीक है, के स्वतंत्र होने की प्रक्रिया को विऔपनिवेशीकरण कहा जाता है, राइट। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद की जो अवधि थी उसमें एशिया अफ्रीका के अधिकांश देशों को स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में उदय हुआ, ठीक है। यद्यपि औपनिवेशिक शक्तियां उपनिवेशों से अपना क्या आधिपत्य छोड़ने को तैयार नहीं थी, फिर भी एशिया और अफ्रीका देशों के अब जो विऔपनिवेशीकरण था उसमें कई कारक यहाँ पर क्या कार्य कर रहे थे, ठीक है। जैसे कि पहला स्टेटमेंट आपको देना है या हेडिंग देना है, राष्ट्रवाद का उदय, ठीक है, उसमें लिखना है राष्ट्रवाद का उदय और लोकप्रिय जन जो समर्थन था उसके कारण विभिन्न जो उपनिवेश थे उसमें राष्ट्रवादी आंदोलन का बल दिया गया, ठीक है, या बल मिला। इससे क्या हुआ, जो विऔपनिवेशीकरण प्रक्रिया थी उसको गति प्रदान करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई गई। उदाहरण के लिए आप दिखा सकते हैं जैसे भारत में महात्मा गांधी और जो घाना में कामे कामे कुनमा के नेतृत्व नेतृत्व में आंदोलन हुए थे, ये दिखा सकते हैं, ठीक है। या तो सीधा आप भारत वाले दिखा सकते हैं, भारत के जो गांधी जी ने जो घाना जो नेतृत्व किया था वो, ठीक है, वहाँ के लोगों को औपनिवेशिक शासन के विरुद्ध संगठित किया था, ठीक है। ये आप यहाँ पर बताएंगे पहले हेडिंग में राष्ट्रवाद में। दूसरी आपको बताना है साम्राज्यवाद का कमजोर होना, इसमें लिखना है आपको द्वितीय विश्व युद्ध के कारण अनेक साम्राज्यवादी देशों की जो अर्थव्यवस्था थी बुरी तरह क्या है प्रभावित हो गई थी। इसके साथ ही क्या साम्राज्यवादी देशों के भीतर उप, जो उपनिवेशवाद थे वो विरोधी शक्तियाँ मजबूत हो गई थी। तीसरी हेडिंग में आपको लिखना है लोकतांत्रिक आदर्श जो का प्रसार, ठीक है, जो लोकतांत्रिक आदर्श उसका प्रसार में लिखेंगे आप मित्र राष्ट्र स्वतंत्रता और लोकतंत्र जैसे जो मुद्दे हैं, ठीक है, या उद्देश्य थे उनके, उनके लिए ही फांसीवाद देशों के जैसे कि जर्मनी, इटली, जापान के विरुद्ध ये लड़ रहे थे, ठीक है। इन उद्देश्यों की प्राप्ति की भावना को विचार में रखते हुए यूरोप तक ही सीमित नहीं रह सकते थे ये लोग, ठीक है, ठीक है। अतः इनका प्रसार एशिया और अफ्रीका के कुछ देशों तक विस्तृत हुआ या कुछ देशों तक फैला, ठीक है। चौथी हेडिंग रहेगी आपकी उसमें आपको लिखना है प्रतिद्वंदी ब्लॉकों का समर्थन, ठीक है। इसमें लिखेंगे आप नौ स्वतंत्र देशों में प्रभुत्व प्राप्त करने और अमेरिका सोवियत संघ उपनिवेशीवाद जो भूमि विरोधी थे, ठीक है, उसमें आंदोलन को समर्थन देने के लिए तत्पर थे। उदाहरण के लिए कोरियाई प्रायद्वीप और भारत चीन की जो भूमिका थी वो यहाँ पर दिखा सकते थे, ठीक है। पांचवी हेडिंग में आप लिखेंगे इसमें उपनिवेशी उपनिवेशों के बीच एकता, उसमें लिखेंगे आप उपनिवेशों के बीच एकता ने एशिया और अफ्रीका के जो देश हैं उसकी स्वतंत्रता प्राप्त करने हेतु महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, ठीक है। उदाहरण के लिए स्वतंत्र भारत की जो विदेश नीति है उसका एक प्रमुख उद्देश्य भी यहाँ पर अफ्रीकी देशों की स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए जो समर्थन था वो हो सकता था, ठीक है। उसके बाद आपको लिखना है अंतर्राष्ट्रीय मत हेडिंग में, उसमें लिखेंगे संयुक्त राष्ट्र संघ जैसे कि अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर उपनिवेशिक जो स्वतंत्रता का विचार और लोकप्रियता हासिल करने के लिए था, उसमें उदाहरण के लिए जैसे कि आप दिखा देंगे संयुक्त राष्ट्र चार्टर ने सभी लोगों के लिए आत्मनिर्णय के अधिकार की पुष्टि की और विऔपनिवेशीकरण की प्रक्रिया को देखरेख के लिए न्याय परिषद की यहाँ पर स्थापना भी की, ठीक है। उसके बाद नीचे आप थोड़ा सा लाइन छोड़ के लिखेंगे निष्कर्ष को। इन कारकों ने इन कारकों ने अन्य कारकों के साथ मिलकर एक ऐसे वैश्विक परिवेश का निर्माण किया जो विऔपनिवेशीकरण के लिए अनुकूल था, ठीक है। इसके परिणामस्वरूप द्वितीय विश्व युद्ध के बाद के अनेक दशकों में कई एशियाई और अफ्रीकी देशों का स्वतंत्रता प्राप्त हुई, ठीक है। तो यहाँ से आप इतना करेंगे तो यहाँ से आपका आंसर पूरा हो जाएगा, ठीक है। ये आपको क्वेश्चन 150 वर्ड में ही सिर्फ लिखना है, राइट। ये जो छः से सात हेडिंग बताई उस हेडिंग के अंतर्गत आपको ये पूरा समराइज कर देना है। अगला आपको है सत्रह नंबर क्वेश्चन। सत्रह नंबर क्वेश्चन आपका यहाँ से प्राय यह तर्क दिया था कि मिखाइल, ठीक है, मिखाइल गोर्बाचेव द्वारा प्रारंभ किए गए सुधार यूएसएसआर संगठन के कारण बने हैं, क्या आप इस विचार से सहमत हैं? तो उचित तर्क यहाँ पर आपको पुष्टि करना है। तो स्टार्ट कहाँ से करना है आंसर? आंसर आपको स्टार्ट करना है जो मिखाइल गोर्बाचेव है इसके बारे में बताएंगे क्या है, ठीक है। दूसरी बात आपको बताना है यहाँ से जो मिखाइल गोर्बाचेव द्वारा किए गए क्या सुधार हैं, ठीक है, सुधार उनको उल्लेख करना है। तीसरी बात में बताएंगे कि किस प्रकार इसके द्वारा जो सुधार किए गए हैं यूएसएसआर के विघटन के कारण बन गए हैं ये, ठीक है। तो तीसरी बात में बताएंगे। चौथी बात में बताएंगे आप जो यूएसआर हैं इनके उत्तरदायी कुछ संभावित कारण हैं, क्या क्या कारण हैं यहाँ पे आप बता देंगे क्या क्या यहाँ पे इसके कारण थे, ठीक है। अगला आप इससे किस टाइप से भिन्न मतलब सहमत रखते हैं, राइट, या आप सीधे से अपना निष्कर्ष दिखा देंगे यहाँ पर जो लास्ट पॉइंट रहेगा, ठीक है। तो आंसर देखते हैं। आपको जो मिखाइल गोर्बाचेव गोर्बाचेव के बारे में संक्षिप्त भूमिका कैसे लिखना है, लिखेंगे आप मिखाइल गोर्बाचेव उन्नीस सौ पचासी, ठीक है, 1985 से 1991 में सोवियत संघ का विघटन होने के जो तक इनके राष्ट्राध्यक्ष थे, उन्होंने उन्होंने क्रुचेव, ठीक है, क्रुचेव एक नाम है, क्रुचेव के सत्ता के हटने के पश्चात यूएसएसआर को परिवर्तन और पुनर्जीवित करने हेतु कम्युनिस्ट पार्टी को आधुनिक बनाने का सुव्यवस्थित करने का प्रयास किया, ठीक है। आप यहाँ पर लिखेंगे, हेडिंग लिखेंगे नीचे पहली, गोर्बाचेव द्वारा शुरू किया गया सुधार, ठीक है, क्या सुधार किया गया, पहला इसमें है पुनर्गठन, ठीक है, पुनर्गठन में क्या लिखेंगे आप, इसमें लिखेंगे सोवियत संघ के आर्थिक और सामाजिक पुनर्गठन हेतु गोर्बाचेव द्वारा आरंभ किया गया एक कार्यक्रम था। इस कार्यक्रम के माध्यम से सोवियत संघ की स्थिर, अकुशल और नियंत्रित अर्थव्यवस्था को एक लोकतांत्रिक बाजार जो उन्मुख था वो अर्थव्यवस्था में बदलने का प्रयास किया गया, ठीक है, ये लिखेंगे फर्स्ट में। सेकंड हेडिंग में लिखेंगे आप खुलापन, ठीक है, उसमें लिखेंगे ग्लास नोस्त, ठीक है, ग्लास नोस्त का उद्देश्य राजनीतिक खुलापन और पारदर्शिता का वृद्धि करना था, ठीक है। इसके अंतर्गत अभिव्यक्ति की पर्याप्त स्वतंत्रता प्रदान करना, सेंसरशिप कानूनों का उदार बनाना, ठीक है, और मीडिया के जो अधिक स्वतंत्र रूप हैं उसको कार्य करने की अनुमति देना, राइट। इसके बाद जो गोर्बाचेव थे इन्हें अधिक धार्मिक स्वतंत्रता प्रदान की तथा सोवियत जो राजनीतिक व्यवस्था है उसमें लोकतांत्रिक जो विमर्श था उसकी भी शुरुआत की, ठीक है। अगला हेडिंग लिखेंगे आप, नेक्स्ट हेडिंग राजनीतिक सुधार, इसमें लिखना है आपको गोर्बाचेव, ठीक है, ने पार्टी के भीतर अर्थात दलगत, जो दलगत होते हैं इसमें दल के अंदर ही, इसमें लोकतांत्रिकरण का आह्वान किया और साथ ही क्या स्थानीय जो सोवियत थे उनके सदस्यों को अब नियुक्त करने के स्थान पर चुना जाने लगा था, ठीक है। जो सुप्रीम सोवियत था उसको कांग्रेस ऑफ पीपुल्स जो थे उससे विस्थापित कर, प्रस्थापित किया गया, ठीक है, उससे उसको चेंज किया गया और कम्युनिस्ट पार्टी के लिए आरक्षित सीटों को समाप्त कर दिया गया, राइट। अगला लिखना है, यहाँ पर एक लाइन छोड़ के लिखना है आपको कि कई विशेषज्ञों द्वारा तर्क दिया, दिया गया था कि जो मिखाइल गोर्बाचेव है उसके द्वारा शुरू किए गए कुछ सुधार अंततः सोवियत संघ के विघटन का कारण बने, क्योंकि फर्स्ट नंबर पे क्योंकि लिखना है और फर्स्ट नंबर पे स्टार्ट करना है, हेडिंग नहीं है, सिर्फ पॉइंट लिखना है आपको। इसमें लिखना है कि जो आपके पेरेसोवा, ठीक है, पेरेसोवा के माध्यम से अर्थव्यवस्था के पुनर्गठन के कारण अभाव, मुद्रास्फीति और आर्थिक स्थिरता उत्पन्न हो गई। कई राज्य स्वामित्व वाले जो उद्यम थे उसमें अधिक खुले बाजार प्रतिस्पर्धा करने के लिए संघर्ष कर रहे थे। साथ ही क्या सरकार कीमतों को नियंत्रित करने तथा अर्थव्यवस्था को प्रतिबंधित करने के लिए संघर्ष कर रही थी, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट में लिखना है। सेकंड पॉइंट में आपको क्या लिखना है, सेकंड पॉइंट में आप लिखेंगे गोर्बाचेव के अतिरिक्त सुधारों ने राजनीतिक दलों के निर्माण की अनुमति प्रदान की। इन सुधारों के जो स्वयं के जो जनाधार थे उसको कमजोर कर दिया, क्योंकि कम्युनिस्ट पार्टी ने विशाल सोवियत संघ जो राज था उसमें राजनीतिक सत्ता पर क्या अपना एकाधिकार खो दिया, ठीक है। उसके बाद लिखना है हालांकि गोर्बाचेव द्वारा शुरू किए गए सुधारों को अतिरिक्त सुधारों के अतिरिक्त अन्य कारक भी थे जिन्होंने क्या यूएसएसआर के विघटन का योगदान दिया। उनमें से कौन कौन से थे, नंबर एक डालना है आपको हेडिंग, उसमें आर्थिक समस्याएं, इसके अंदर का हेडिंग डालेंगे आर्थिक समस्याएं। उसमें लिखेंगे गोर्बाचेव ने सत्ता के आने से पहले ही सोवियत अर्थव्यवस्था जो निवेश थी उसमें कमी, अप्रचलित या पुरानी जो प्रौद्योगिकी थी उसमें केंद्रीय नियोजन की अर्थव्यवस्था का विद्यमान क्षमताओं को प्रोत्साहित किया, ठीक है, ये समस्याओं से जो थी उसको सब सामना किया, ठीक है। अगला सेकंड हेडिंग लिखेंगे राष्ट्रवाद और नृजातीय तनाव, ठीक है, इसमें लिखेंगे आप सोवियत संघ विभिन्न नृजातीय जो समूह हैं और जो राष्ट्रीयता है, ठीक है, उनके बहुराष्ट्रीय देश, उनके लिए क्या बहुराष्ट्रीय देश था। सोवियत शासन के तहत जो राष्ट्रवाद है और जो जनजातीय तनाव है उसको दबा लिया गया था, ठीक है। स्टालिन तथा जो अन्य सोवियत राष्ट्राध्यक्ष थे उनके शासनकाल से ही पोलैंड, यूक्रेन, बाल्टिक देशों में क्या है विघटन के कई जो विद्रोह थे वो देखे जा रहे थे, राइट, या किए जा रहे थे उनके साथ, ठीक है। अगला हेडिंग लिखेंगे आप, नेक्स्ट हेडिंग, भ्रष्टाचार और नौकरशाही। इसमें लिखना है आपको गोर्बाचेव द्वारा सत्ता प्राप्ति के बहुत समय पूर्व ही सोवियत संघ जो था उसमें भ्रष्टाचार और नौकरशाही की प्रवृत्ति से ग्रस्त हो चुका था। इससे क्या आर्थिक विकास और नवाचार बाधित हो गया था, राइट। और उसके बाद आप निष्कर्ष लिखेंगे, एक लाइन छोड़ के निष्कर्ष में लिखना है, समग्र रूप से यूएसएसआर का विघटन आर्थिक, राजनीतिक और सामाजिक कारकों के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं के परस्पर जटिल अंतर्क्रिया का परिणाम था, ठीक है। और यद्यपि गोर्बाचेव की नीतियाँ इन घटनाक्रम में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, किंतु ये नीतियाँ सोवियत संघ के पतन के एकमात्र कारण नहीं थीं, ठीक है। अगला देखते हैं अठारह नंबर क्वेश्चन, यहाँ से आंसर आपका सत्रह पूरा हो जाएगा। अठारह नंबर क्वेश्चन है, हालांकि फ्रांसीसी क्रांति के लिए उत्तरदायी कारण घरेलू प्रकृति के थे, लेकिन इसका प्रभाव फ्रांस की सीमाओं पर, पर सीमाओं से परे भी महसूस किया गया था, चर्चा करना है, ठीक है। ये भी आपका जो वर्ल्ड हिस्ट्री का क्वेश्चन है, तो देखते हैं इसमें क्या दृष्टिकोण बनेगा आपका। इसमें आपको जो फ्रेम बनाना है क्वेश्चन का, फ्रांसीसी क्रांति का संक्षिप्त आपको वर्णन देना है कि फ्रांसीसी क्रांति क्या है। स्टार्ट क्वेश्चन कहाँ से होगा, फ्रांसीसी क्रांति से, ठीक है। उसके बाद ये आंतरिक कारण क्या थे, जो ये इसके कुछ आंतरिक कारण थे, जैसे कि ये उत्तरदायी कुछ कारण थे, या बताएंगे क्या इसके आंतरिक कारण थे सेकंड बात में। थर्ड बात में आपको बताना है फ्रांसीसी समाज और विश्व के जो प्रभाव है उस पर चर्चा करेंगे, जो हमारे क्या विश्व पर प्रभाव पड़े थे। थर्ड बात में आप ये बताना है ये, ठीक है। उसके बाद फोर्थ बात में आपको जो निष्कर्ष रहेगा उसके हिसाब से अपना निष्कर्ष लिखेंगे। जो जो क्वेश्चन दिया है मैं उसके अकॉर्डिंग ही आपके तोड़ तोड़ के आपको फ्रेम बना रहा हूँ, ठीक है। आंसर आपको कैसे लिखना है, आंसर में आपको लिखना था फ्रांसीसी जो क्रांति थी उसका संक्षिप्त यहाँ पर वर्णन देंगे क्या है, ठीक है। तो देखते हैं इसका संक्षिप्त वर्णन क्या है। आप इसको बताएंगे फ्रांसीसी क्रांति विश्व के इतिहास में एक महत्वपूर्ण घटना थी जिसके द्वारा प्रबोधन सिद्धांतों के लोकतंत्र की अवधारणा को शीर्ष वरीयता प्रदान की गई। इसने एक तर्कसंगत एवं समतावादी सम, जो समाज था उसका निर्माण पर ध्यान केंद्रित किया। फ्रांसीसी क्रांति सत्रह सौ नवासी में प्रारंभ हुई और सत्रह सौ निन्यानवे में जाके समाप्त हुई, ठीक है। ये आपको बताना है। उसके बाद हेडिंग डालना है, लिखना है फ्रांसीसी क्रांति निम्नलिखित कारणों से घटित हुई थी, ठीक है। ये हेडिंग है। इसके अंतर्गत पहली हेडिंग आपकी रहेगी राजनीतिक कारण, ठीक है। राजनीतिक कारण में लिखेंगे आप लुई सोलहवां एक निरंकुश फ्रांसीसी शासक था, उसकी अविवेकपूर्ण नीति के कारण फ्रांसीसी जो उपनिवेश थे उसको हानि हुई और उनकी शतवर्षीय युद्ध है उसमें हार हुई, ठीक है। इसके अतिरिक्त राजा और जो अन्य कुलीन वर्ग थे उन्हें अतिव्ययी जीवन शैली को अपनाया और इस व्यय का वहन जो राजकोष थे उनके द्वारा यहाँ पर किया जाता था। इससे क्या लोगों में रोष व्याप्त हो गया, ठीक है। पहला लिखेंगे हेडिंग। दूसरी हेडिंग में सामाजिक कारण, सामाजिक कारण में आपको लिखना है फ्रांसीसी समाज के तीन श्रेणियों में विभाजित था, पहला, दूसरा, पहला और दूसरा वर्ग जो विशेषाधिकार था प्राप्त वर्ग था वो, ठीक है, और जो तीसरा था शोषित वर्ग वो, ठीक है। इस विभाजित स्थिति ने तीसरे वर्ग के बीच असंतोष को बढ़ा दिया था, ठीक है। उसके बाद तीसरा हेडिंग है आपका धार्मिक कारण, ठीक है। धार्मिक कारण में क्या लिखेंगे आप, इसमें लिखना है फ्रांसीसी समाज में धार्मिक असंतोष व्याप्त था क्योंकि चर्च का कुल भाग जो भूभाग था वो चालीस परसेंट, ठीक है, चालीस परसेंट से अधिक भूमि पर अधिकार था। वहीं गरीबों के पास कृषि के लिए बहुत कम भूमि थी, ठीक है। साथ ही जनता के लिए यहाँ पर टाइड नमक, ठीक है, टाइड नमक जो एक धार्मिक कर था उससे परेशान था, ठीक है। ये आप यूपी, ये जो यूपीएससी का क्वेश्चन प्रीलिम्स का वहाँ से क्वेश्चन पूछ सकता है कि टाइड जो भी है ये क्या है, किससे संबंधित है, राइट, याद रखना है आपको। धार्मिक कर से परेशान थे, जो स्वैच्छिक था, स्वैच्छिक तो था लेकिन इस कर की जबरन वसूली यहाँ पर की जाती थी, ठीक है। ये क्या है, टाइड एक प्रकार का जबरन वसूली का कर था, ठीक है, जो आपको गरीबों से यहाँ पर लिया जाता था, राइट। आर्थिक कारण क्या होगा इसमें, चौथा हो, तीसरा हो गया धार्मिक, चौथा होगा आर्थिक कारण। आर्थिक कारण आपको लिखना है, इनमें युद्ध स्तर पर, ये युद्ध स्तर पर किया गया अत्यधिक खर्च, जैसे कि आपका शतवर्षीय युद्ध, ठीक है, भ्रष्टाचार, तीसरे वर्ग पर अत्यधिक करादान और राजशाही की जो जीवन शैली थी उसमें शामिल थी। इसके अलावा युद्धगत ऋणों में दस परसेंट ब्याज बढ़ता रहा, जिससे क्या है फ्रांसीसी सरकार को देश में करों की वृद्धि के लिए यहाँ पर मजबूर कर दिया था, ठीक है। जनसांख्यिकी कारण क्या है, चौथा आपका हो गया आर्थिक जनसांख्यिकी कारण, ठीक है, आपका पांचवें हेडिंग होगा जनसांख्यिकी कारण। इसमें लिखना है सत्रह सौ पंद्रह से सत्रह सौ नवासी की जो बीच फ्रांस की जनसंख्या में तेईस मिलियन को बढ़, जो जो जनसंख्या थी तेईस मिलियन से बढ़कर अट्ठाईस मिलियन हो गई थी, जिससे क्या है भोजन की मांग में क्या वृद्धि हुई। ये स्थिति प्राय सूखा जैसी जो जलवायु संबंधी आपदा थी उसके समय में भी और गंभीर होती जा रही थी, ठीक है। ये आप लिखेंगे। उसके बाद अगला लिखेंगे प्रबोधन का प्रभाव, ठीक है। प्रबोधन का प्रभाव में आपको लिखना है, अगली हेडिंग जो छठवीं हेडिंग रहेगी उसमें लिखेंगे फ्रांस जैसे, फ्रांस में जैसे रूसो जो दार्शनिक थे उसमें लेखक के जो फ्रांस के प्राचीन परंपरा थी उसमें महिमा मंडन करके फ्रांसीसी समाज को जागृत किया और उसने समाज को तर्कसंगत पद्धति की तर्ज पर यहाँ पर पुनर्निर्मित करने के लिए जो पुराने जो प्राधिकार थे उसकी गलत पद्धतियों को उजागर किया, ठीक है। ये आप यहाँ पर लिखेंगे। उसके बाद क्या लिखना है, उसके बाद आपको लिखना है हेडिंग मानवाधिकार, ठीक है। मानवाधिकार लिखेंगे सत्रह सौ नवासी, ठीक है। मानवाधिकार के अंतर्गत ही लिखेंगे सत्रह सौ नवासी में फ्रांसीसी क्रांति के दौरान नेशनल असेंबली द्वारा पुरुष एवं नागरिक अधिकारों की घोषणा पत्र जो था, डिक्लेरेशन था, वो अपनाया गया। यह मानव अधिकारों के इतिहास में एक ऐतिहासिक दस्तावेज बन गया था, ठीक है। अगली हेडिंग लिखेंगे उपनिवेश पर प्रभाव या उपनिवेशों पर प्रभाव। उसमें लिखेंगे औपनिवेशिक समाज ने संप्रभु राष्ट्र की जो राज की स्थापना थी उसके अपने आंदोलनों में दासता से मुक्ति के विचार को नई परिभाषा दी। उदाहरण के लिए हैती की क्रांति, कहाँ की? हैती, ठीक है, हैती की क्रांति। दक्षिण अमेरिका में स्पेनिश और पुर्तगाल में जो उपनिवेश थे उनकी स्वतंत्रता के आंदोलन यहाँ पर दिखाए गए थे, ठीक है। अगला लिखेंगे आपको हेडिंग, अगली हेडिंग है क्रांतिकारी विचार। इसमें लिखना है इस क्रांति ने स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व के क्रांतिकारी विचारों को जन्म दिया। टीपू सुल्तान और राजा राममोहन राय जैसे यहाँ पर उदाहरण यहाँ पर दिखा सकते हैं, ठीक है, जिन्होंने क्रांतिकारी फ्रांस के जो उपजे विचार थे उससे प्रेरणा ली थी, ठीक है। ये आपका आंसर पूरा होगा और आपका निष्कर्ष लिखना है। निष्कर्ष में लिखेंगे फ्रांसीसी क्रांति एक ऐतिहासिक घटना थी। इस क्रांति ने न केवल फ्रांस के सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक जीवन को प्रभावित किया, बल्कि शेष विश्व को भी यह प्रभावित किया था। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ये याद रखना है। अगला question nineteen number question, nineteen number question आपका मंदी से होगा। यहाँ पर देखते हैं इसको। महामंदी, ग्रेट डिप्रेशन, विभिन्न जो कारक हैं उसके संयोजन का यहाँ पर परिणाम थी। ठीक है, तो यहाँ पर देखना है, तथा दुनिया के एक हिस्से में आए जिस संकट को आघातों का प्रसार शीघ्र ही भारत सहित अन्य हिस्सों में बढ़ गया था, चर्चा करना है। ठीक है, तो देखते हैं आप दृष्टिकोण क्या होगा यहाँ पे। यहाँ पर दृष्टिकोण आपका होगा, पहला तो आप बताएंगे कि जो महामंदी है, ग्रेट डिप्रेशन, इसके बारे में लिखेंगे क्या है ये। ठीक है, फर्स्ट बात पे। दूसरी बात आपको बताना है इसके लिए उत्तरदायी कारक क्या है, क्या उत्तरदायी कारक इसके हो सकते हैं, आपको यहाँ पर यह बताना है। ठीक है, दूसरा, तीसरा हेडिंग, तीसरी जो आपका फ्रेम रहेगा क्या रहेगा, भारत सहित अन्य हिस्सों में महामंदी के प्रभाव बताएंगे कि भारत सहित अन्य जो हिस्से हैं उसमें महामंदी के क्या प्रभाव हैं, चर्चा कर देंगे आप। ठीक है, जो भी रहेंगे। उसके बाद अपना जो निष्कर्ष रहेगा आप अपना निष्कर्ष यहाँ पर चौथे पॉइंट में बता देंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं आंसर को। आपको लिखना है यहाँ से महामंदी जो है, महामंदी उन्नीस सौ उनतीस, ठीक है, उन्नीस सौ उनतीस, उन्नीस सौ उनतीस के आसपास शुरू हुई और 1930 के दशक, ठीक है, 1930 के दशक तक क्या जारी रही। इस अवधि के दौरान विश्व के अधिकतर भागों में उत्पादन, रोजगार, आय और व्यापार, ठीक है, ये क्या हुए, ये काफ़ी काफ़ी टाइम पर ये क्या हुआ, इनके विनाशकारी हुए या फिर इनके प्रभावित हुए। ठीक है, इनका गिरावट का अनुभव यहाँ पर किया जाने लगा। मंदी का सटीक समय और प्रभाव अलग अलग देशों से भिन्न भिन्न था। ठीक है, और अगला हेडिंग लिखेंगे आपने यहाँ पर मंदी के लिए उत्तरदायी कारक। ठीक है, मंदी के लिए उत्तरदायी कारक उनमें से कौन कौन से हैं, पहली हेडिंग लिखेंगे आप इसके अंतर्गत उन्नीस सौ उनतीस के शेयर बाजार में गिरावट। इससे क्या होता है, उन्नीस सौ उनतीस के शेयर मार्केट में गिरावट के साथ साथ न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में शेयर बाजार की क्या गिरावट का प्रमुख कारण बना था। ठीक है, प्रभावी बाजार विनिमय जो था उसमें अभाव और सीमित अटकलें भी थीं। इसके परिणामस्वरूप अमेरिका आर्थिक इतिहास में सबसे बड़ा आर्थिक संकट देखा गया था यहाँ। ठीक है, अगला है बैंकिंग पैनिक और जो मौद्रिक संकुचन है वो, ठीक है, या सिर्फ आप लिख सकते हैं मौद्रिक संकुचन। इसके बाद सेकंड हेडिंग में लिखेंगे मौद्रिक संकुचन, इसमें लिखेंगे मौद्रिक संकुचन में अमेरिकी विदेशी ऋणदाता के बीच पैनिक स्थिति के कारण अमेरिकी ऋणों की जो निकासी थी उसने विश्व के अधिकतर भागों में क्या अलग अलग तरीकों को प्रभावित किया। ठीक है, जैसे कि आप बता सकते हैं उदाहरण के लिए कि यूरोप में कुछ प्रमुख जो बैंक विफलता थी वो दिखा सकते हैं, राइट। कुछ और दिखा सकते हैं जैसे कि ब्रिटिश पाउंड स्टर्लिंग जैसी जो मुद्राओं का पतन हो गया था वो भी दिखा सकते हैं, राइट। तो ये दोनों आप एग्जाम्पल दिखा सकते हैं। तीसरी हेडिंग में क्या लिखेंगे, अधिक आपूर्ति और अति उत्पादन की समस्याएं। आपूर्ति अधिक थी लेकिन जो अति उत्पादन थी उसकी समस्याएं थी, तो क्या लिखेंगे, कृषि संबंधी जो वस्तु थी उसमें अति उत्पादन की जो एक बड़ी समस्या बनी रही, इसकी वजह से कृषि उत्पादों की कीमतों में गिरावट आई। ठीक है, जैसे जैसे कीमतों में गिरावट आई और कृषि आय में कमी हुई तो किसानों की क्या उत्पादकता के विस्तार से अपनी समग्र जो आय है वो बनाए रखने के लिए उपज में एक बड़ी मात्रा को बाजार में लाने का प्रयास किया। ठीक है, इससे क्या हुआ, बाजार की उपज की अधिकता हो गई और इससे कीमतों में भारी गिरावट देखी गई थी। चौथी हेडिंग में लिखेंगे निम्न मांग और उच्च बेरोजगारी। ठीक है, इसमें लिखेंगे आर्थिक मंदी के दौरान उपभोक्ता खर्च करना बंद कर देते हैं, इसके परिणाम स्वरूप कंपनी के उत्पादन में कटौती करने के लिए विवश होना पड़ता है, ठीक है। उत्पादन को कम होने के कारण कंपनियां लोगों में छंटनी करना शुरू कर देती है, जिससे क्या है यहाँ पर बेरोजगारी बढ़ जाती है, ठीक है। अगली है पांचवी हेडिंग, अंतर्राष्ट्रीय उधार और प्रशुल्क में कमी, ठीक है। इसमें लिखेंगे उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ बीस के दशक में उत्तरार्ध में अमेरिकी बैंकों द्वारा बाह्य देशों को जो, जो बाहरी देश थे उनको दिए जाने वाले कुछ ऋण थे उसमें आंशिक रूप से गिरावट आई थी। इस गिरावट का मुख्य कारण अपेक्षाकृत उच्च अमेरिकी जो ब्याज दरें वो थी, ठीक है। अगला है व्यापार पर प्रभाव, ठीक है। व्यापार पर प्रभाव क्या पड़ा इस पर देखते हैं। अवमंदी ने भारतीय व्यापार को क्या तुरंत प्रभावित किया। उन्नीस सौ अट्ठाईस से उन्नीस सौ चौंतीस के बीच भारत का निर्यात और जो आयात था वो लगभग क्या है आधा हो गया था, राइट। जैसे ही अंतर्राष्ट्रीय कीमतों में गिरावट है वैसे ही भारत की जो कीमतें थी उसमें भी क्या है गिरावट आने लगी थी, ठीक है। अगली हेडिंग क्या रहेगी, किसानों पर प्रभाव। इस महामंदी का जो प्रभाव था शहरी निवासियों की तुलना में जो खेतीहर लोग थे, मतलब जो किसान लोग थे, उन पर क्या है अधिक प्रभाव यहाँ पर पड़ा, अधिक नुकसान हुआ। क्योंकि यहाँ पे जो हालांकि कीमतों में तेजी गिरावट है, लेकिन क्या औपनिवेशिक सरकार राजस्व मांगों को कम करने से इनकार कर दिया था, ठीक है। जो किसान विश्व भर में बाजार के लिए उत्पादन करते थे और इससे सस-, जो ज़्यादा ये प्रभावित भी हुए थे, ठीक है। कर्ज में वृद्धि, ठीक है, अगली हेडिंग जो भी रहेगी कर्ज में वृद्धि लिखेंगे। संपूर्ण भारत में किसानों की कर्जदारी में वृद्धि हुई, उन्होंने अपनी बचत का उपयोग करना क्या बंद कर दिया और अपनी जो भूमि थी उसे गिरवी में रख दिया, क्योंकि इसमें कर्ज से बचें, ठीक है। साथ ही उन्हें अपने जो खर्च थे उसको पूरा करने के लिए आभूषण और कीमती धातुओं को यहाँ पर बेचना भी शुरू कर दिया था, ठीक है। नेक्स्ट हेडिंग है शहरी वर्ग पर प्रभाव। शहरी वर्ग पर क्या प्रभाव पड़ा? ये अवमंदी शहरी भारत के लिए कम गंभीर साबित हुई। गिरवी जो कीमत थी उसके कारण निश्चित आय वाले जो लोग थे वो कम प्रभावित हुए। जैसे शहर में रहने वाले जमींदार, ठीक है, जिन्हें किराया मिलता था और मध्य वर्ग से जो वेतन भोगी थे वो कर्मचारियों की स्थिति बेहतर होती थी, ठीक है। ये इसलिए क्योंकि उस समय हर चीज़ की कीमत खासा गिरावट, जो गिरावट थी वो हो गई थी, राइट। समानता देशों में क्या है, मंदी से उबरने के लिए एक सोने के मानक को अपनाना बंद कर दिया था, ठीक है। आपको थोड़ा सा निष्कर्ष लिखना है एक लाइन का, इसमें लिखेंगे राजकोषीय विस्तार, नई डील, जॉब, सामाजिक कल्याण कार्यक्रम इसके रूप में और द्वितीय विश्व युद्ध की शुरू, जो शुरुआत थी उसके दौरान रक्षा खर्च में वृद्धि संभवतः अवमंदी के सुधार की महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, ठीक है। तो आपको यहाँ से इतना लिख देना है, यहाँ से आंसर आपका पूरा हो जाएगा। नाइनटीन नंबर। ट्वेंटी नंबर देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन है जो, ये टेस्ट नंबर तीन का लास्ट क्वेश्चन रहेगा, ठीक है, ट्वेंटी नंबर। इसमें देखो क्या बनाना है दृष्टिकोण। क्वेश्चन बोला है इंग्लैंड आधुनिक औद्योगिकरण के अनुभव करने वाला प्रथम देश बना, इसके पीछे निहित कारणों पर चर्चा करना है। आपको क्या लिखना है पहली बात में आपको बताना है औद्योगिक क्रांति की क्या है, औद्योगिक क्रांति की परिघटना बताएंगे क्या है, ठीक है, ये पूछ रहा है आपसे। दूसरा, इंग्लैंड में जो आपके औद्योगिकरण है उसके लिए उपयुक्त बनाने के लिए सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक क्या क्या कारण है उस पर आप यहाँ पर प्रकाश डालेंगे, ठीक है, तीनों कारणों पर। अगला है तीसरी यहाँ पर हेडिंग में क्या बनाएंगे पॉइंट आप, ब्रिटिश समाज पर जो आपका औद्योगिकरण उस पर क्या प्रभाव पड़ा है, ठीक है, ये आपको ये बता देंगे। तो तीनों बात आपको यहाँ से लिखना, देखो जितना ये आपको लिखा है उसी से आपको पॉइंट ब्रेक ब्रेक करके आपको लिखने होते हैं, ठीक है। तो आंसर आपको लिखना है।
आंसर लिखना है आपको जो औद्योगिक क्रांति है उसकी जो भूमिका थी संक्षिप्त में लिखेंगे, क्या लिखना है। देखो औद्योगिक जो क्रांति है उसमें लिखेंगे आधुनिक औद्योगिकरण औद्योगिक विकास की जो अवधि उसको संदर्भित करता है। ये अवधि कितनी, अठारहवीं, ठीक है, अठारहवीं शताब्दी के अंत में शुरू हुई और उन्नीसवीं से बीसवीं शताब्दी तक जारी जारी रही, ठीक है। आधुनिक जो औद्योगिकरण है इस वस्तुओं का उत्पादन, उन्नत प्रौद्योगिकी और मशीनीकरण में क्या व्यापक उपयोग की विशेषता थी। इसी उत्पादकता और उत्पादन में काफ़ी वृद्धि हुई थी, ठीक है। अठारहवीं शताब्दी के अंत में इंग्लैंड में शुरू हुई जो औद्योगिक क्रांति थी ये प्राय आधुनिक आधुनिक और आपका औद्योगिकरण की शुरुआत के रूप में इसको देखा जाने लगा था, ठीक है। ये आपको लिखना है। उसके बाद से हेडिंग डालना है, निम्नलिखित कारणों से इंग्लैंड में आधुनिकीकरण या आधुनिक औद्योगिकरण के लिए परिस्थितियां अनुकूल थीं, ठीक है। किस कारणों से, निम्नलिखित, तो मतलब एक नंबर यहाँ पे हेडिंग रहेगी राजनीतिक कारण, ठीक है। राजनीतिक कारण में लिखेंगे आप, राजतंत्र के अधीन एकीकृत इंग्लैंड, वेल्स, स्कॉटलैंड के साथ ब्रिटेन ने सत्रहवीं शताब्दी में राजनीतिक रूप में स्थिर था। इस समय राज्य में समान स्थिति और एकल मुद्रा और बाजार की व्यवस्था भी सही थी, ठीक है। इससे क्या है, इससे पहले भारतीय जो स्थानीय अधिकारी थे उन पर नियंत्रण में आने लगे और इस क्षेत्र में गुजरने वाले कुछ वस्तु थे उस पर क्या है, कर लगाते थे, ठीक है। इसके परिणाम स्वरूप वस्तुओं की कीमतों में क्या वृद्धि होने लगी थी, ठीक है। सेकंड हेडिंग लिखेंगे मुद्रा और वस्तुओं की मांग, उसमें लिखेंगे सत्रहवीं शताब्दी के अंत तक मुद्रा और विनिमय के माध्यम से रूप माध्यम से रूप में व्यापक रूप से उपयोग किया जाने वाला जो एक बड़ा वर्ग था वो अपनी जो वस्तु थी उसको प्राप्त करने के बजाय अपनी मजदूरी और वेतन के रूप में प्राप्त करने लगा, ठीक है। इससे क्या लोगों ने अपनी आय खर्च के तरीकों के क्या अधिक विकल्प प्रदान किए, ठीक है। वस्तुओं की बिक्री के लिए बाजार का विस्तार किया, ठीक है, जिससे क्या हो वस्तुओं की अधिक बिक्री हो और बाजार का विस्तार किया। तीसरी हेडिंग में लिखना है कृषि क्रांति, ठीक है, कृषि क्रांति, इसमें लिखना है आपको इसके बड़े मतलब इसमें क्या है बड़े इस दौरान बड़े जमींदारों ने अपनी संपत्ति और छोटे खेत हैं उसमें खरीद के लिए गांव की आम सामान्य जो भूमि है उस पर कब्जा करके अपनी भूमि जो है उसमें बदल दी, ठीक है। इससे परिणाम स्वरूप क्या है, जमींदार जो भूमि है उसका विस्तार हुआ, साथ ही क्या है जो खाद्य उत्पादन था उसमें भी वृद्धि हुई। खाद्य उत्पादन में अधिक जो अधिशेष था उसमें श्रम को मुक्त कर दिया गया था, ठीक है। सस्ता परिवहन चौथी हेडिंग है, इसमें लिखना है आपको इंग्लैंड में नहरों नेटवर्क मानव निर्मित जो जलमार्ग थे उसके निर्माण के साथ साथ जल परिवहन में सुधार हुआ और आंतरिक जो यहाँ पर भाप इंजन थे, रेलवे जो थे उसका उपयोग किया जाने लगा। ये बाजार में कच्चे माल को तैयार करने के लिए परिवहन के कुशल साधन भी बन गए थे, ठीक है। अगला है पांचवीं हेडिंग पूंजी तक पहुंच, ठीक है, पूंजी तक पहुंच, इसमें लिखना है बैंक ऑफ इंग्लैंड की स्थापना सोलह सौ सॉरी बैंक ऑफ इंग्लैंड की स्थापना पांचवीं हेडिंग में सोलह सौ चौरानवे में, ठीक है, सोलह सौ चौरानवे में हुई। यह देश की वित्तीय प्रणाली का केंद्र था। सत्रह सौ चौरासी तक इंग्लैंड में सौ से अधिक प्रांतीय बैंक थे और अगले दस वर्षों के दौरान उनकी संख्या तीन गुनी हो गई थी, ठीक है। 1820 तक जो प्रांत थे उसमें से 600 से अधिक बैंक यहाँ पर केवल लंदन में थे, ठीक है, और जो 100 थे, 100 से अधिक बैंक केवल इसमें दिखाई गए थे, राइट। इन बैंकों द्वारा बड़े औद्योगिक जो उद्यम थे उसको स्थापित करने तथा उनको बनाए रखने के लिए वित्तीय आवश्यकताओं को पूरा किया जाना था, ठीक है।
अगली हेडिंग आपको लिखना है कच्चे माल की उपलब्धता, ठीक है, छः सात जो भी हेडिंग नंबर रहेगी वो लिखना है कच्चे माल की उपलब्धता। उसमें लिखेंगे मशीनीकरण के लिए मुख्य खनिज कोयला, लौह अयस्क थे। ये दोनों क्या है इंग्लैंड में बहुत मात्रा में उपलब्ध होते थे या बहुत मात्रा में पाए जाते थे। इसके साथ ही क्या यहाँ अन्य खनिज भी पाए जाते थे जैसे कि सीसा, तांबा, टीन, जिनका उपयोग उद्योगों में किया जाता था, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ से निष्कर्ष लिखना है अपना। निष्कर्ष में लिखेंगे आधुनिक औद्योगिकरण का ब्रिटिश समाज पर व्यापक प्रभाव पड़ा। इसके परिणामस्वरूप बड़े पैमाने पर शहरीकरण हुआ, जीवन स्तर में भी सुधार हुआ और नए प्रकार के कामकाज शुरू हुए, ठीक है, जैसे कारखानों का काम और सामाजिक गतिशीलता के नए अवसर भी खुले, ठीक है। तो यहाँ से क्या है, ये आपका क्वेश्चन फिनिश हो जाएगा, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, जो मैंने ऊपर बताया था वो भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट था, ठीक है। तो आपको प्रैक्टिस करते रहना लिख के, और भी जो कोई क्वेश्चन लिखते हैं तो आप यहाँ पर टेलीग्राम में शेयर भी कर सकते हैं लिख के, तो मैं आपको आंसर आपका चेक करके रिटर्न कर दूंगा, ठीक है। तो कोई डाउट रहता है आप नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। ये टेस्ट नंबर तीन था, फाइनल हो गया पूरा। अब टेस्ट चार स्टार्ट करेंगे, उसका part one two three four, वहाँ पे पाँच पाँच क्वेश्चन में चारों में करा दूंगा, ठीक है। तो all the best, thank you.